आज हम नादेब पिट के बारे में जानने आए हैं नमस्ते दीदी नादेब नाम नारायन द्योराव पंधारी पंडे के नाम पे रखा गया है जिन्होंने इसे विक्सित किया है नादेब कमपोस्ट मिट्टी की उर्वरा शक्ती को बढ़ाने का काम करती है क्या मैं पिट का माप जान सकती हूँ? जी बिलकुल मैं आपको बताती हूँ पिट की लंबाई 10 फीट है और चौराई 6 फीट है और इसकी उचाई कितनी है दीदी? इसकी उचाई को 3 फीट रखा गया है दीदी ये इटा के बीच में जगा क्यों बनाई गई है? इस जगा को खाड़ी रखने से हवा का आदान परजान अच्छा से होता है दीदी इसको बनाने में क्या क्या सामगरी की जरूरत पड़ती है? और उसका लगभा कितना दाम पड़ता होगा? बालू, इटा, सिमेंट और आसपास उपलवध पत्थरों से पीट बन जाता है साड़े पांच सो इटा, सिमेंट का दो कट्टा, सतर से असी किलो बालू और पत्थर से पीट का धाचा तयार हो जाता है दीदी ये पेट बनाने में कितने लोगों की जरूरत पड़ती है? दीदी एक राज मिश्टीरी और एक मजदूर या फिर साथ में परिबार का एक सदस्य दीदी इस पीट को बनाने में लगभग कितना खर्चा जाएगा? दीदी इसे तयार करने में लगभग दो हजार रुपिया का खर्चा आता है दीदी इस नया पीट को दीन में तीन बार पानी से पटाना चाहिए ऐसा दो दिन तक करना है अपिन आता है